आमला में विटामिन C प्रचूर मात्रा में होती है जो हमारी इम्मुनिटी बूस्ट करती है और विटामिन C हमारे बालों के लिए हमारी स्कीन के लिए भी बेस्ट होती है तो हमें आमला ज़रूर खाना चाहिए Hello everyone, welcome back to my channel मैं हूँ Priyanka Sharma I hope you all are doing great अपने लास्ट वीडियो में मैंने आपके साथ शियर किया था how to make आमला पाउडर आप अपने घर में आमला पाउडर कैसे बना सकती है जब भी कोई चीज हम कुछ घर में बना कर तयार करती है हमें बता होता है कि जो भी इंग्रेडियंस हम यूज कर रही है वो कितने जादा कोई मिलावत उसमें नहीं होती है और जब भी हम उससे consume करती है या उसका topical application करती है तो हमें positive energy आती है और positive results भी आती है हर चीज को तो बनाना possible नहीं है बर जितना हो सकता है उतनी हमें आपने घर में खूद बना पर अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो इसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्रिप्शिन बॉक्स में या उपर दे हुए आय बटन में तो चले बढ़ते हैं हमारे आज के वीडियो की तरफ जिसमें मैं आपके साथ शेयर कर रहे हूं अब आप लोग सोच रहे होंगे आमना खाने की बज़ाए हम लोग आमना पाउटर क्यों खाएं बहुत क्यों करता हैं बट करकी लुक्त सारी देश का जाता हैं अमना पाउटर क्वे इसमें यामना की उन्हाट क्राई कन선 जाता है बट उसमें और भी बहुत सारे ingredients add हो जाती है, जैसे चीनी add हो जाती है, salt add हो जाता है, बट आमला powder में और कुछ भी add नहीं होता है, इसमें और कोई भी ingredient add नहीं होता है, that's why it's the best way to consume आमला, so let's see the best ways to consume आमला powder. आमला powder को consume करने का best तरीका है, इसे पानी के साथ mix करके consume करना, तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, सुबह उठते ही पानी का एक गिलास ले लें, और इसमें add कर लें 1 tablespoon आमला powder, अब दोनों ingredients को अच्छे से mix कर लें, अगर आप regularly सुबह उठते ही इस तरह से आमला powder consume करते ह हैं, तो इससे आपकी immunity boost होती है, आपका gut clean रहता है and it also strengthens digestive system and purifies blood, तो हमें इस तरह से आमला powder regularly जरूर consume करना चाहिए, आमला powder consume करने का दूसरा best तरीका है इसे honey के साथ mix करके consume करना, तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, एक चमच आमला powder ले लें और इसमें add कर लें एक अब दोनों ingredients को अच्छी से mix कर लें, अगर आप इस तरह से honey के साथ mix करके आमला powder consume करती हैं, तो इसके health benefits तो बहुत ही जादा है और साथ ही साथ ये खाने में बहुत ही जादा yummy होता है, अगर आप honey और आमला powder को mix करके consume करती हैं, तो इससे eyesight improve होती है, और साथ ही साथ ये हम mix करके इसे consume कर सकती हैं, तो आप जिस तरीके से भी आमला powder खाने में comfortable हैं, चाहे पानी के साथ खाएं या फिर honey के साथ खाएं, दोनों ही तरीके बहुत अच्छे हैं, आपको best results मिलती हैं, but you have to be regular, तो आमला powder खाने से बहुत सारे benefits मिलती हैं, बट अगर आपको कोई medical issue है, जैसे आपको heart से related कोई problem है, या आपका blood pressure high रहता है, या आप pregnant है, या फिर आप एक feeding मदख है, तो इसे consume करने से पहले अपने doctor को ज़रूर concern करें, So that's it for this video, I hope you enjoyed watching this video और आपको ये informative भी लगा, अगर लगा तो प्लीज हिट the like button and share it with your family and friends and don't forget to subscribe to my channel, thank you so much for watching.